ढाई साल बाद आपका पसंदीदा कार्यक्रम defence mantra लेकर हम वापस आ गए हैं Bharat Shakti पर। आपका स्वागत है। और इस हफ्ते हम बात करेंगे हाल ही में हुई CCS या cabinet Committee on Security की, जिसमें दो बहुत महत्वपूर्ण परियोजनाओं को अप्रूवल मिला। सबसे पहला है thirty one high altitude long endurance Predator drones and the second is nuclear powered submarines का निर्माण। तो इन दोनों पे चर्चा करेंगे हम Nitin Gokhale से। हम जानेंगे कि ये दोनों किस तरह से हमारे देश के लिए, हमारे military कैपेबिलिटीज़ के लिए आ, ये हमें हेल्प करेगा और किस तरह से जो क्षेत्रीय डेंजर्स है आ, इसको ये मिटिगेट करेगा। नितिन, आपका स्वागत है। बहुत दिन बाद हम defence mantra शो कर रहे हैं, कैसा लग रहा है आपको, सबसे पहले ये बताइए।
धन्यवाद। बहुत अलग लग रहा है क्योंकि हिंदी में शो की डिमांड लगातार आती रहती है, पर हम वो किसी कारण से इसको कर नहीं पाए, कहीं ना कहीं अलग अलग कारण हुए।
जी।
तो चलिए, देर आए दुरुस्त आए।
जी।
तो जैसे आपने कहा कि ढाई साल बाद आए हैं, तो लोगों को थोड़ा इसको समझने में या इसके एडजस्ट करने में इस शो के बारे में थोड़ा समय लग लग सकता है, पर देखते हैं आगे होता है क्या।
नहीं, लेकिन शो का डिमांड तो रहा है, हिंदी में कार्यक्रम का डिमांड रहा है।
बिल्कुल।
हालांकि मेरी हिंदी बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, लेकिन कोशिश करती रहती हूँ मैं।
ना, मेरी अच्छी है, पर हिंदी में हम इंग्लिश करेंगे।
<laughs> इंग्लिश करेंगे, एग्जैक्टली।
हम्म हम्म।
तो let's talk about the Predator. तो थर्टी वन ये काफ़ी स्ट्रेंज नंबर है, नहीं? It's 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 an odd number, not an even number. हाँ, तो हम्म
बिल्कुल, पर वो इसलिए है कि अ, हमारे तीन जो सेनाओं के तीन अंग हैं, नौसेना, वायुसेना और थल सेना जो है, आर्मी है, इन तीनों को अलग-अलग तरह की ज़रूरतें हैं प्रेडेटर्स की।
जी, थल से।
तो पहले प्रेडेटर क्या है ये मैं बता देता हूँ, फिर उसके नंबर्स के बारे में बात करेंगे। प्रेडेटर है, जैसे आपने कहा कि हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस, मतलब ये पैंतीस से चालीस हज़ार फीट तक उड़ान भर सकते हैं, इतनी ऊंचाई तक जा सकते हैं और कम से कम तीस घंटे हवा में रह सकते हैं। ये है अनमैन्ड एरियल व्हीकल, drone जिसको आम भाषा में कहा जाता है।
जी,
और ये drone सिर्फ drone सर्वेलेंस के लिए या निरीक्ष निरीक्षण के लिए नहीं है, पर इसमें दो या तीन मिसाइल लग सकती हैं अलग-अलग तरह की। एक मिसाइल एक प्रिसीजन गाइडेड बॉम्ब जिसको कहते हैं, जो अचूक मार कर सकता है। और ट्रैकिंग सिस्टम है इसमें कि, कि किसी जहाज़ को अगर समुद्र पे उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया तो उसको कहाँ जा रहा है वो जहाज़, कितनी दूर जा रहा है, कितनी स्पीड से जा रहा है, ये सब कुछ वहाँ ट्रैक हो सकता है। तो ये जो अमेरिकी कंपनी है general atomics, वो इसका निर्माण करते हैं और वो उनकी कॉपीराइट है इसके ऊपर।
हम्म
और ये सिर्फ चंद देशों के पास ये अभी उनके सेनाओं में शामिल है। तो भारत ये पांचवा या छठा देश होगा जो अमेरिका के दोस्तों में कहलाया जाता है, जिसको ये दिया जा रहा है।
जी।
और इसीलिए ये महत्वपूर्ण है। और इकतीस के नंबर की आपने बात की तो पंद्रह जो है वो सी गार्डियंस जिसको कहते हैं, वो भारतीय नौसेना के पास रहेंगे, वो इसको ऑपरेट करेंगे।
हम्म।
और भारतीय नौसेना का जो इलाका है निरीक्षण करने के लिए या सुरक्षा के दृष्टि से जिसके ऊपर उन्हें ध्यान रखना पड़ता है, वो अफ्रीका के पूर्वी तट से लेकर साउथ चाइना सी तक, मलक्का स्ट्रेट्स तक, ये इलाका आम तौर पर भारत का जो इलाका है, बैकयार्ड जिसको बोलते हैं अंग्रेज़ी में, वो ऐसा माना जाता है और उसमें भारतीय नौसेना का एक अहम भूमिका रहती है। तो उसके ऊपर ध्यान रखने के लिए, उसके ऊपर पूरी पूरा निरीक्षण निरीक्षण करने के लिए ये ज़रूरी थे, क्योंकि इसमें से दो तीन चीज़ें और होंगी जो मैं बताऊंगा।
हम्म हम्म।
पर ये आठ साल से इसका इसकी बातचीत चल रही थी, इसके बारे में लोग चर्चा कर रहे थे कि लें नहीं लें, महंगे हैं।
जी।
देखिए three billion three point three billion dollar, चालीस हज़ार करोड़ का इसके ऊपर खर्चा है।
थ्री billion dollars. जी।
तो क्या ये वैल्यू फॉर मनी है नहीं है, इसकी चर्चा होती रही। फिर अमेरिका के साथ लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, इसके ऊपर चर्चा होती रही। पैसा है या नहीं, ये चर्चा होती रही।
हम्म।
पर अल्टीमेटली जाके ये इसका निर्णय हो गया है, इसका अप्रूवल मिल गया है। और अभी आने वाले तीन सालों में पहले जो पहली जो बैच होगी इनकी, वो आएगी तीनों सेनाओं में।
हम्म।
अभी आठ आठ जो बाकी हैं, जो जो सोलह पंद्रह नौसेना को गए और जो आठ आठ बाकी हैं, वो आठ जाएंगे थल सेना को और आठ जाएंगे इंडियन एयरफोर्स को या वायुसेना को। ये उसमें उनका जो गणित है ये इस तरह से है।
तो ये बेसिकली नेवी, आर्मी और एयरफोर्स, इसका जो आईएसआर है, इंटेलिजेंस, सर्वेलेंस और रिकॉनिसेंस, इसमें मदद करेगी सबसे ज़्यादा।
हम्म। इसमें सबसे ज़्यादा मदद ये होगी, ये ड्यूअल काम करता है, दो तरह के काम, दोहरे काम होते हैं इसमें।
जी।
एक है आईएसआर जैसे आपने कहा, पर इसमें मिसाइल्स भी हैं, Hellfire मिसाइल और प्रिसीजन गाइडेड बॉम्ब, और आ, ये एआई बेस्ड है।
एग्जैक्टली, हाँ।
इसमें बहुत सी चीज़ें एआई पे होती है। तो इसमें ये भी आ, उनके पास एक ताकत है, प्रेडेटर्स या जो यूएवीज़ हैं उसके, इसमें ये एक क्षमता है जहां अगर उन्होंने तीन बजे एक इलाके का इलाके की एक इमेज या फ़ोटो भेजा है चालीस हज़ार या पैंतीस हज़ार फीट से ऊपर से, तो उस इलाके में जो जो थे वहाँ पे कितने ट्रक्स थे, कितने लोग थे, वो उनके पास आ गया।
हम्म हम्म। हम्म।
अगर वो तीन बजे उन्होंने वो लिया है फ़ोटो उसका, और ये रात को अगर नौ बजे जाके फिर से उसी इलाके का फ़ोटो लेते हैं तो तुरंत दस मिनट के या पंद्रह मिनट के अंदर अंदर वो बता देते हैं कि इसमें क्या बदलाव हुआ है, वहाँ पे क्या और ज़्यादा ट्रक्स आ गई हैं, ज़्यादा एम्यूनेशन आ गया है, या ज़्यादा तोपें आ गई हैं, ज़्यादा आदमी आ गए हैं।
जी। ये एआई बताता है।
एआई बताता है, उनका जो एआई प्रोग्राम है वो आपको कंपेयर करता है दो इमेजेस को समय अलग-अलग समय में ली हुई, और रात को भी ये फ़ोटो ले सकते हैं या वो इमेज दे सकते हैं, इसलिए इसको कहते हैं E O I R, electro optical infrared capability, जो रात को भी वो आपको पूरा पिक्चर दिखा सकते हैं।
जी। okay.
इसकी ये बड़ी क्षमता जो भारत में नहीं है, बहुत से देशों के पास नहीं है, तो इससे भारत को ये बड़ा फ़ायदा होगा, भारतीय सेनाओं को बड़ा फ़ायदा होगा।
तो बेसिकली अभी कुछ सालों में China has become adversary number one. तो थोड़ा सा बताइए कि एलएसी पे ये किस तरह से काम करेगा? क्या ये हमारा अभी बात करना उचित है?
बिल्कुल उचित है, क्योंकि 2019 में भारतीय नौसेना ने इसके जो पहली वाली जो एडिशन थी प्रेडेटर्स की, उसको एम क्यू नाइन कहा जाता है।
<laughs> okay. जी। हम्म।
इनका नाम है अभी एम क्यू नाइन बी, जो आर्म्ड है, आई एस आर भी है, उसमें मिसाइल्स भी लगी हुई हैं।
जी।
तो एम क्यू नाइन में ऐसा नहीं था, वो प्रोटोटाइप या समझ लीजिए इनिशियल जो इन्होंने इसको डेवलप किया उसका एक वर्जन नेवी ने लीज किया था।
हम्म हम्म।
और ये पूर्वी तट पर, भारत, भारत के पूर्वी तट पर, मतलब बे ऑफ बंगाल से लेकर मलक्का स्ट्रेट्स तक ये इमेज या पूरा एक मैरीटाइम डोमेन अवेयरनेस का पिक्चर भारतीय नौसेना को पिछले पाँच सालों से मिल रहा था, और इस पर भारतीय नौसेना काफ़ी खुश थी, सेटिस्फाइड थी। तो ये इसलिए नौसेना को इसका लीड सर्विस बनाया गया प्रोक्योरमेंट के लिए कि आप जब खरीदोगे तो आप इसके बारे में कॉन्ट्रैक्ट करोगे, इसकी निगोशिएशन करोगे, ये सब नौसेना को दिया गया था। अब जब गलवान हुआ 2020 में, गलवान की घटना हुई, लद्दाख में जो आमना आमना सामना हुआ सेनाओं का, चीनी और भारतीय सेनाओं का, और स्टैंड ऑफ चलता रहा, अभी भी चल रहा है।
जी। अभी भी चल रहा है।
तो उस समय ये दो सी गार्डियंस को वहाँ भेजा गया हाई ऑल्टीट्यूड एरियाज़ में कि वहाँ की पिक्चर्स ली जाए, वहाँ का जो जायज़ा लिया जाए, वो इमेज लेने के लिए या आईएसआर करने के लिए। उसमें आर्म्ड नहीं था, वो जो drone है वो आर्म्ड नहीं था। वैसे भी एक गलवान की घटना को छोड़कर कोई वहाँ हाथापाई नहीं हुई, वो कोई ना मारपीट हुई, ना कोई जंग लगी, तो इसीलिए वो उसका बहुत फ़ायदा हुआ। तब जाके सेनाओं ने, तीनों ने मिलकर सरकार को कहा कि इसकी बहुत ज़रूरत है हमें, बहुत फ़ायदा होगा और इसको लेना चाहिए। हालांकि इसकी प्राइस अगर देखा जाए, अगर आप तुरंत देखो पेपर पे लगता है कि चालीस हज़ार करोड़ इसको खर्च करने हैं, इसमें और क्या कुछ आ सकता था।
हम्म। बिल्कुल।
पर ये जब कैपेबिलिटी दिखाई गई, इसके बारे में बात की गई, ये कंफर्म किया गया, टेस्टिंग किया गया, तब ये लगा लोगों को कि इसको लेना चाहिए, इसलिए वो लिया गया।
भारत सरकार का एक बहुत बड़ा थ्रस्ट रहा है पहले मेक इन india और अब आत्मनिर्भर भारत। तो ये जो हमने लिया है, ये प्रोक्योरमेंट की आपने बात की, ये जो हमने प्रोक्योर किया है, ये कैसे अलाइन करेगा?
ये नहीं, कुछ कुछ चीज़ें भारत में निर्माण उसका हो नहीं सकता है क्योंकि वो टेक्नोलॉजी अवेलेबल नहीं है, वो देते नहीं है अन्य देश जो हैं, पश्चिमी देश जो हैं, ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी नहीं होती, वो आईपी राइट्स उसमें इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स उनके होते हैं, वो क्यों देंगे?
जी। ट्रांसफ़र ऑफ टेक्नोलॉजी जी।
क्योंकि वो क्षमता अगर उनके पास है तो वो अगर अमेरिका सरकार नहीं उसको देने देती है, कंपनी भले ही चाहे पर सरकार, अमेरिकन सरकार नहीं देने चाहेगी।
जी ए का है वो। राइट राइट
पर फिर भी इसमें जब इसमें निगोशिएशन हुआ, जिसमें जब बातचीत हुई और उसमें प्राइस निगोशिएशन और टेक्नोलॉजी निगोशिएशन हुआ, तो उसमें उन्होंने एक ये तय किया कि सेकंड स्टेज में जो मिसाइल लगेगी इसके ऊपर, जो अभी तो वहाँ अमेरिका से ही खरीदेंगे, आप जी general atomics ही देगा उसको, जो दूसरी स्टेज में लगेगी उसको भारत में निर्माण उसका किया जा सकता है प्राइवेट सेक्टर में या फिर पब्लिक सेक्टर में। एक नंबर वो हुआ। नंबर दो, M R O, maintenance repair overhaul, इसकी फैसिलिटी भारत में एस्टेब्लिश की जाएगी जो भारतीय पार्टनर के साथ होगी।
ओके।
general atomics उसका एक्सपर्टीज़ देगा। और वो पहले पहले वाला और ख़त्म कर लूँ कि मिसाइल डेवलप करने के लिए या और एक हेल मतलब high altitude long endurance drone बनाने के लिए जो टेक्नोलॉजी चाहिए उसकी उसकी कंसल्टेंसी general atomics के इंजीनियर्स डीआरडीओ को देंगे और वो डीआरडीओ उसको आगे जाके प्राइवेट प्लेयर्स को देगा।
हम्म।
ऐसी एक व्यवस्था इस कॉन्ट्रैक्ट में की गई है या की जाने वाली है, अभी हुई नहीं है। और एमआरओ का एस्टेब्लिशमेंट जब होगा भारत में तो ना कि वो सिर्फ ये जो इकतीस drones हैं या प्रेडेटर्स हैं इनकी मरम्मत करेगा भारत में, बल्कि क्वाड कंट्रीज़ जो हैं, बाकी तीन कंट्रीज़, अमेरिका जिसका इलाका बहुत बड़ा है, उसके इंडो पैकॉम कमांड हवाई से लेकर भारत तक उसका इलाका है, उसके पास ये drones हैं, जापान के पास ये drones हैं और ऑस्ट्रेलिया के पास ये drones हैं।
हम्म जी।
तो उनके रिपेयर करने के लिए ये जाते हैं, इनका इंजन का रिपेयर होता है या ओवरऑल होता है या पार्ट्स जहाँ लगते हैं नए, वो सब अमेरिका जाता है, मतलब मेनलैंड अमेरिका में। वो न जाके वो भारत में उसका रिपेयर, मेंटेनेंस और ओवरऑल होगा। और इस इसमें वहाँ नए नौकरियाँ होंगी लोगों के लिए, इंजीनियर्स के लिए, टेक्नीशियंस के लिए, और एक इकोसिस्टम तैयार हो जाएगी। ये उसमें एक प्रावधान है जिसमें ये मेक इन india या आत्मनिर्भरता के तहत ये उसमें शामिल किया गया है।
हम्म। और मेक्स बिजनेस सेंस also कि you know.
बिजनेस सेंस, बिल्कुल।
अच्छा अच्छा इन, इनका शेल्फ लाइफ क्या है इस Predator का?
शेल्फ लाइफ ये अभी जब से ये इसका निर्माण हुआ है कम से कम 20-25 साल ये मिनिमम चलेंगी।
ओके।
तो जैसे एयरक्राफ्ट कैरियर होता, एयरक्राफ्ट जो होते हैं, फाइटर एयरक्राफ्ट जो होते हैं, जो लड़ाकू जहाज़ भारतीय वायुसेना के पास या भारतीय नौसेना के पास हैं, उनका भी 40 साल का एक उम्र उसकी मानी जाती है।
जी।
और उसमें एक आपको एक दिक्कत ये आती है, एक उसमें वर्नरेबिलिटी जो होती है वो एक है, ये है कि आपको बार बार पायलट्स को ट्रेन करते रहना पड़ता है। अगर लड़ाकू जहाज़ को उड़ाना है तो।
हम्म।
और उसमें अगर एक ख़तरा भी रहता है कि वो गिर जाए तो उसमें पायलट की भी मौत हो सकती है या वो इंजर हो सकते हैं। ये अनमैंड है।
जी।
तो इसमें वो ख़तरा नहीं रहता है। और दूसरा इसका मेंटेनेंस जो है बिल्कुल सिंपल है। एयरक्राफ्ट को आपको मेंटेन करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे लगते हैं, इसमें वो नहीं है। तो ये सब इसका फ़ायदा है।
हम्म
और आगे जाके जो एक लोग कह रहे हैं कि फ्यूचर में मम टी मतलब मैंड अनमैंड टीम्स एयरफोर्स में बनेंगी। मतलब एक तरफ आपका लड़ाकू जहाज़ जा रहा है दो पायलट्स के साथ या एक पायलट के साथ, और एक एक तरफ साथ में पैरेलली एक यूएवी जा रहा है, वो जाके दुश्मन के ऊपर वार करेंगे, दुश्मन के इलाकों में बमबारी करेंगे।
हम्म।
तो ऐसा एक कॉन्सेप्ट अभी तैयार किया जा रहा है, तो उसमें इसका बड़ा काम आएगा आने वाले दस वर्षों में। और फिर आगे जाके इसके अगर ये पच्चीस साल चलते हैं तो फिर नए नए जहाज़ों के साथ ये काम कर सकेंगे,
मतलब ये drone एक विंगमैन की तरह काम करेगा।
विंगमैन की तरह काम करेगा।
वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंटरेस्टिंग।
बिल्कुल।
आगे बढ़ते हैं, लेट्स टॉक अबाउट ये जो दो nuclear powered submarines. सबसे पहले तो मेरे मेरा आपसे सवाल है, nuclear powered submarine और न्यूक्लियर आर्म्ड submarine में क्या फ़र्क है? नंबर वन। नंबर टू, इसको एसएसएन क्यों कहा जाता है?
ये एक्चुअली ये एक नेवल टर्म है और जो जो टर्म है वो जन, जनरली लोगों को समझ में नहीं आता है।
बिल्कुल।
तो एसएसएन का मतलब है कि न्यूक्लियर पावर्ड, मतलब nuclear reactor, miniaturised nuclear reactor इस submarine पे बिठाया जाता है। और इसका जो प्रपल्शन होता है, जो जो पंखे घूमते हैं submarine को जो चलाते हैं, जो इंजन चलता है जिसके ऊपर, वो न्यूक्लियर पावर पे चलता है।
हम्म जी। हम्म
पर इसमें जो इसके जो अस्त्र शस्त्र जो होते हैं, जो आर्म्स होते हैं इसमें या मिसाइल्स होते हैं, ये conventional मिसाइल्स होते हैं, इसमें न्यूक्लियर मिसाइल्स नहीं होते हैं।
आ, इसका फ़ायदा?
ये नॉर्मल आपके नहीं, इसका फ़ायदा ये है कि ये साइलेंट है, क्योंकि न्यूक्लियर रिएक्टर का पावर जो जो जनरेट होता है इंजन के लिए, उसका आवाज़ नहीं आता है।
ओके।
फास्ट है, जैसे नॉर्मल स्पीड न्यूक्लियर मतलब नॉर्मल submarine की डीजल पावर्ड submarine जिसको कहते हैं, उसकी स्पीड अगर पंद्रह नॉट है या अठारह नॉट है तो ये इसका मैक्सिमम स्पीड तीस नॉट हो जाता है। तीस नॉट मतलब आपको ये छोटी होती है, एजाइल होती है और साइलेंटली ये कहीं भी जाके बैठ सकती है या कहीं भी जाके पानी के अंदर रह सकती है for a longer duration.
Hmm hmm.
Diesel power submarine जो है, डीजल पावर इंजन होता है, पर उसके वो जब अंडर वाटर जाती है तो बैटरी के ऊपर काम करती है और वो बैटरी चार्ज करने के लिए इनको हर पंद्रह दिन में या बीस दिन में सतह पर आना पड़ता है, समुद्र के सतह पर आना पड़ता है। ये जो डीजल पावर conventional submarine जिसको कहते हैं, एसएसएन में वो नहीं है।
आई सी। जी।
एसएसएन ये कम से कम तीस दिन, चालीस दिन, पचास दिन एक साथ अंडर वाटर रह सकती है। उस पर डिपेंड करता है कि वो क्रू जो उसमें जो आदमी लगेंगे, सेलर्स, ऑफिसर्स, वो कितने दिन उसको बर्दाश्त कर सकते हैं नीचे रहना समुद्र के नीचे, कितनी उसमें आपको पावर उसको खर्च करनी है और आपको कहाँ जाना है, कितनी दूर तक जाना है, इसके ऊपर करता है। पर कम से कम 30 से 40 दिन वो साइलेंटली एनिमी के इलाके में जाके या उनके पानी में जाके वो रह सकते हैं। वो उनको डिटेक्ट करना मुश्किल होता है क्योंकि वो साइलेंट होते हैं, वो ऊपर भी नहीं आते हैं। इसलिए एस एस एन का महत्व है। ये अटैक submarines हैं, तो इसमें आपकी मिसाइल्स लगी हुई हैं जो एंटी शोर मिसाइल्स कहते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे अगर वो फ़र्ज़ करो आप अंडमान में चाइनीज़ मिसाइल आई है, ये चाइनीज़ submarine आई है जो एस एस एन है, उस वो अंडमान में आने की ज़रूरत नहीं, वो मलाक्का स्ट्रेट से उसकी रेंज अगर मिसाइल की 200 किलोमीटर है तो वहाँ से फायर कर देगा, किसी को पता ही नहीं चलेगा किसने फायर किया।
हम्म। राइट।
उसी तरह से आप सोचो इसका उल्टा कि अगर भारतीय पनडुब्बी जो है या submarine जो है वो अगर अंडमान के बे ऑफ बंगाल में थोड़ा मलाक्का स्ट्रेट्स के पास जाके चोक पॉइंट पे खड़ी रहती है और वहाँ से चीन के पूर्वी तट पर अगर किसी टारगेट को टारगेट करना है तो वहाँ से फायर कर सकती है, किसी को पता ही नहीं चलेगा कहाँ से फायर आया। इसका ये फ़ायदा होता है, इसको इसलिए अटैक submarine कहा जाता है, न्यूक्लियर पावर्ड अटैक submarine.
हम्म हम्म। ओके।
जो एस एस बी एन जो आप कह रहे हो वो होता है nuclear powered as well as nuclear armed.
Armed. हम्म।
जैसे जो न्यूक्लियर आर्म्स होते हैं हमारे, जैसे अग्नि है, पृथ्वी था पहले, और ये सब जो नए नए मिसाइल्स बना रहे हैं, ये मिस, ये मिसाइलें जो हैं वो न्यूक्लियर टिप्ड होती हैं, मतलब उसमें न्यूक्लियर बम होता है।
हम्म।
वो न्यूक्लियर बम कभी इस्तेमाल नहीं किया जाता एक्सेप्ट जापान के खिलाफ किया गया था 1945 में, उसके बाद किसी ने नहीं किया। So they are called deterrence strength, जो लोगों को इसका डर लगा रहना चाहिए।
हम्म, जी। हम्म।
और ये सिर्फ छः या सात देशों के पास ही है जो भारत ने खुद बनाई है। इसमें तीन अभी तक बन चुके हैं और और दो बनेंगी। तो ये इसका कभी इस्तेमाल नहीं होगा, ऐसा हम ऐसे हम प्रार्थना करेंगे, क्योंकि अगर इस्तेमाल हुआ तो फिर ये डिस्ट्रक्शन की तरफ जाएगा।
तो CCS में ये तय हुआ है कि इनका निर्माण होगा और इनका निर्माण भारत में होगा और इनका निर्माण होगा विशाखापट्टनम में।
भारत में होगा। विशाखापट्टनम में एक जो हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड जो है, जो लार्सन एंड टूब्रो के साथ मिलकर काम करती है, nuclear reactor Bhabha atomic research centre बनाता है और बाकी सब चीज़ें भारत में ही बनी है।
जी।
Ninety nine ninety five percent indigenisation इसमें है। ये पूरी तरह से आत्मनिर्भर और मेक इन india के का प्रोडक्ट है।
हम्म।
एस एस एन जो होगा, जो बनेंगे, इसको दस बारह साल लगेंगे बनाने में, ये आसान नहीं है।
मैं वही पूछने वाली थी, टाइमलाइन क्या है?
इसकी कीमत, हाँ, इसकी कीमत
<laughs> क्योंकि आई थिंक Indian navy कीमत पे आएंगे। आई थिंक Indian navy कई साल से छः ऐसे एस एस एन मांग रही है, तो तो अभी दो ले लो।
बिल्कुल छः मांग रही है, तो अभी उन्होंने कहा कि आप दो ले लो इसका।
हाँ।
और मुझे यहाँ एक करेक्शन करना है कि जो Predator की कीमत है वो 3.3 बिलियन डॉलर्स मतलब अट्ठाईस हज़ार करोड़ है, चालीस नहीं, मैंने चालीस हज़ार करोड़ का, चालीस हज़ार करोड़ इनका, इन दो Submarines का खर्चा है।
हाँ। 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 जी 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 जी। अच्छा।
एक submarine की कॉस्ट बीस हज़ार करोड़ है, ये खर्चा आप करेंगे आने वाले दस सालों में या बारह सालों में, तब जाके जब दो बनेंगी तो शायद अगले तीन चार सालों में और दो का सैंक्शन हो जाएगा, फिर वो ओवरलैप करेंगी।
My God, दस साल में। हम्म।
ऐसा एक प्लान होता है।
तो ये टेक्नोलॉजी कहाँ से आ रही है?
ये भारत में बनी टेक्नोलॉजी है, इनिशियल कंसल्टेंसी रशिया से आई हुई है और उसी को आगे बढ़ा के L N T, Hindustan shipyard, यहाँ के हमारे इंजीनियर्स, इन्होंने उसको परफेक्ट किया है, ट्वीक किया है और आगे जाके अपग्रेड भी किया है।
कंप्लीटली इंडियन। हम्म। तो you know with regard to China, आपने ऑलरेडी कहा कि कहीं से भी वो अटैक हो सकता है, इसके अलावा क्या स्ट्रेटेजिक एडवांटेजेस मिल सकता है इस एसएसएन से, जो सामरिक एडवांटेजेस?
तो एस एस एन का क्या है कि आप पूरा जो इंडियन ओशन रीजन जो भारत का अपना इलाका है और जिस पे आपको नज़र रखनी है, तो आप पेट्रोलिंग उसको साइलेंटली कर सकते हो। आप कोई अगर चाइनीज़, कोई अगर शत्रु की शिप जा रही है, उसको आप फॉलो कर सकते हो, उसके पाथ में जा सकते हो, पता ही नहीं चलेगा। और उसके जो भी आपको डेटा पॉइंट चाहिए, वो कहाँ जा रहा है, किस तरफ जा रहा है, किससे बात कर रहा है, ये सब एस एस एन उनके नीचे रह के, उस जहाज़ के नीचे रह के भी कर सकता है या थोड़े से दूर रह के कर सकता है, किसी को पता नहीं चलता। इसलिए S S N are the most dangerous platforms in the navy, क्योंकि एस एस बी एन का कभी काम नहीं हो सकता या उसका इस्तेमाल नहीं हो सकता है। एस एस एन अभी लोगों ने देखा होगा, हंट फॉर रेड अक्टूबर एक नाम की एक मूवी थी जो टॉम टॉम क्लैंसी की किताब थी, शॉन कॉनरी और उसमें मूवी बनी थी।
टॉम क्लैंसी की किताब थी आई थिंक, और जी मूवी बनी शॉन कॉनरी जी।
तो वैसे ही वो तब होता था कोल्ड वॉर में। अब ऐसी ही तरह के पेट्रोल्स होते हैं, ऐसी तरह इसी तरह के वो फॉलो कर सकते हैं जो एनिमी के शिप्स हैं या उनके submarines हैं, उनको फॉलो कर सकते हैं। तो ये बड़ा एक कैपेबिलिटी भारत एक्वायर करने जा रहा है।
तो जैसे कि हमने शुरू में बात की, ये जो रीजनल थ्रेट्स हैं स्पेशली फ्रॉम चाइना, इन इनके लिए बहुत बड़ा डेटरेंट होगा।
बिल्कुल।
तो ये जो दो अनाउंसमेंट्स हुए हैं, आपको क्या लगता है how will China react?
China भी वॉच कर रहा है, उसको भी पता है। अच्छा, हम भी देखते हैं, वो जब अनाउंस करते हैं, कभी अनाउंस नहीं करते हैं, तो हमें पता होता है कि वो क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे। एस एस बी एन हमने दो अनाउंस नहीं हुई, पर लोगों को पता है कि दो आ गई हैं, तो ये कहीं भी जा सकती है, ये ऑस्ट्रेलिया तक जा सकती है, यूएस तक जा सकती है, पर उसका कभी उसमें से फायर नहीं होगा, मतलब भगवान करे नहीं हो तो वैसे वाला उसकी सिचुएशन है।
हम्म। हाँ। हम्म।
पर अगर जंग लगी किसी के साथ तो एस एस एन काम आएंगे, और एस एस एन प्रोटेक्शन भी देता है एयर एयरक्राफ्ट कैरियर को, जो हमारे I N S Vikrant, I N S Vikramaditya है, उसके उसके आगे ये लोग जाते हैं, जैसे एस्कॉर्ट्स हैं जो आउटराइडर्स होते हैं रोड पे, वैसे ये आगे जाएंगे, वो पाथ क्लियर करेंगे या शत्रु को डराएंगे, तो इनका ये काम होता है।
जी जी। हम्म।
तो ये बहुत बड़ी कैपेबिलिटी भारत के पास आने जा रही है। पहले भारत ने दो ऐसे इस्तेमाल किए हैं जो रशिया से लीज करके लाए थे S S N, I N S Chakra नाम के, दो बार। तीसरी आने वाली थी ये 2028 में, शायद वो उसको अब नहीं लाएंगे क्योंकि हम अपने कैपेबिलिटी डेवलप कर रहे हैं। पर ये दस बारह साल लगेंगे तो शायद आ भी जाए, तो अभी उसका तय नहीं हुआ है, बट ये अभी स्थिति ऐसी है।
लेकिन 10-12 साल तो लगेंगे। हाँ। हम्म हम्म।
तो बहुत ही इम्पोर्टेंट डिसीजन था ये। I am sure हमारे हमारे व्यूअर्स को जानने की इच्छा थी कि ये है क्या और किस तरह से ये हमारे देश को और ज़्यादा मजबूत करेगा।
बहुत बड़ा था, मजबूत करेगा, बिल्कुल।
So thank you so much हमें ये क्लैरिटी देने के लिए नितिन, और आई होप आप सबको ये शो पसंद आया। बहुत दिन बाद हम आए और शो करते करते मेरी हिंदी शायद और अच्छी भी हो जाएगी, लेकिन मैं चाहूँगी कि आप प्लीज़ इस शो को लाइक करें और ज़रूर इस पे कमेंट करें कि आपको और क्या चाहिए नितिन Gokhale से, किस बारे में, किस टॉपिक के बारे में आप और जानना चाहते हैं, हम ज़रूर उसको लेकर आएंगे। थैंक यू ये शो देखने के लिए, धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं दोबारा।